Hello students, Margdarshan for commerce में आपका स्वागत है। आज हम लोग Rectification of Error से उसका मीनिंग जानेंगे, साथ ही साथ जानेंगे कि types of error क्या-क्या होता है और कौन सा एरर जो है आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करता है और कौन नहीं करता है, और साथ ही साथ देखेंगे कि Suspense Account भी क्या होता है। देखिए, एक बात अच्छा से समझ लीजिए कि क्वेश्चन को सॉल्व करना ना कोई बड़ी बात नहीं है। क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है वो हम भी सिखाएंगे और आपको ट्रिक भी बताएंगे। बड़ी बात होता है किसी भी चीज़ का कॉन्सेप्ट को समझना, ठीक है। होगा क्या, अगर आप सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने सीख जाइएगा, आप 10 क्वेश्चन बैठ के सॉल्व कीजिएगा ना, हम बता रहे हैं 70 से 80% आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। लेकिन जब कभी इसको आप दोबारा देखने जाइएगा, 4 महीना 5 महीना बाद जब दोबारा रिवीजन करने जाइएगा तो आप सब कुछ भूल जाइएगा, क्योंकि आपके पास कॉन्सेप्ट नहीं है, आप सिर्फ ट्रिक से उसको बनाने सीख लिए हैं। इसलिए दोनों को एक साथ लेके चलिए, ट्रिक भी और आपका कॉन्सेप्ट भी। ट्रिक आपको अच्छा मार्क्स दिलाएगा और आपका कॉन्सेप्ट हमेशा आपका काम आएगा ज़िंदगी भर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि इसका नाम में ही आप पढ़ पा रहे हैं, Rectification of Error. अब देखिए, हम लोग ह्यूमन बीइंग हैं, तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जब भी आप रिकॉर्डिंग कीजिएगा, जर्नल एंट्री पास कीजिएगा, तो ऑब्वियस है कुछ ना कुछ गलती हो ही जाता है, एकदम ऑब्वियस सी बात है। तो उन्हीं गलतियों को जब हम लोग ठीक करते हैं, जब उसको सुधारते हैं, तो उसी को बोला जाता है आपका Rectification of Error, ठीक है। अब एरर को लेके कुछ बात समझ लीजिए जो इंपॉर्टेंट है। देखिए, अब गलती जो है एक होगा अनइंटेंशनली, मतलब आप जो गलती की है वो आप जानबूझ के नहीं किए हैं, आपसे गलती से हो गया है, ठीक है। मतलब आपका कोई वैसा इंटेंशन नहीं था। अब राम लिखना था, गलती से भाई श्याम लिख दिए, हो सकता है आपको 2000 लिखना था, गलती से आप 200 रुपये लिख दिए, तो ये आपका होता है अनइंटेंशनली। अब अनइंटेंशनली होगा तब जा करके वो आपका कहलाता है एरर या तो फिर मिस्टेक कि भाई गलती हो गया, ठीक है। जब आपका वैसा कोई अनइंटेंशनली किए, जानबूझ करके नहीं किए हो आप, तब वो कहलाएगा आपका एरर और मिस्टेक। लेकिन अगर आपका इंटेंशन ही खराब था, आप जानबूझ करके राम के जगह श्याम लिख दी हो या तो 200 रुपये के जगह आप 2000 रुपये लिख दिए हो, तब आपका नियत ही ठीक नहीं है। और जब आपका नियत ठीक नहीं है, आपका इंटेंशन ही खराब है, तब आपको वो एरर नहीं कहलाता है, तब वो आपका क्या कहलाएगा, तब वो कहलाएगा आपका फ्रॉड या तो फिर बोल लीजिए चीटिंग कहलाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका एरर को लेके जो आपको समझ नहीं था। एक अनइंटेंशनली कीजिएगा, गलती से हो गया, जानबूझ के आपने किए, तब वो एरर या मिस्टेक, और आप जानबूझ के किए हैं फ्रॉड करने ये करने के लिए, तब आपको वो एरर ना होकर के फ्रॉड कहलाएगा, ठीक है। अब पूछिएगा सर ये साबित कैसे होगा कि हम जानबूझ के 200 रुपये लिखे हैं कि 2000 रुपये लिखे हैं, वो साबित करना वकील लोगों का काम है, लॉयर लोगों का काम है, हम लोग का नहीं, ठीक है। वो जब कोर्ट में आपका जब केस चलेगा तब देखा जाएगा। अभी के लिए बस इतना समझिए कि अनइंटेंशनली हुआ हो तो वो एरर या मिस्टेक, और इंटेंशनली हुआ हो तो फ्रॉड और चीटिंग कहलाएगा वो, ठीक है। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको कुछ पॉइंट्स को जो दिमाग में रखना है वो पहले आप समझ लीजिए। देखिए, पहला कि इसमें आप ओवर राइटिंग नहीं कर सकते। मतलब क्या हुआ, मान के चलिए आप श्याम को गुड्स बेचे हैं पर गलती से बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आप रिकॉर्डिंग क्या कर दिए, राम टू सेल, तो आप ऐसा नहीं करते ओहो यार गलती हो गया इसको काट देते हैं और ऐसे श्याम लिख देते हैं, ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है, ऐसा इसका ट्रीटमेंट नहीं होता है। पहला बात तो ये, मान लीजिए इस पूरा पेज में जो आपका बुक्स ऑफ अकाउंट्स का जो पेज है उस पूरा पेज में ही गड़बड़ हो गया है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि धर के उसको दिए आप फाड़, ऐसा धर के फाड़ दिए, अब बोलते हैं कि हम नया पेज चिपका देते हैं, आप वो भी नहीं कर सकते। तो आप इसमें कर क्या सकते हैं, इसमें आप अपना गलती को सुधारने के लिए केवल केवल एक ही, आपके पास केवल एक ही इलाज है, आपको जनरल एंट्री पास करना पड़ेगा। जो गलती आप कर दिए हैं उसका आप रिवर्स एंट्री पास कीजिए, यानी कि रेक्टिफाइंग एंट्री, यही आपके पास एकलौता उपाय है, यानी कि आपको सिर्फ जनरल एंट्री पास करके काम ठीक करना पड़ेगा जो आप गलती की हैं सो। अब इसमें एक बात और जो आपको ध्यान में रखना है वो कि एंट्री पास करने टाइम, जनरल एंट्री पास करने टाइम किसमें, Rectification of Error में, Rectification of Error में जब आप जनरल एंट्री पास कीजिएगा तो रेक्टिफिकेशन एंट्री जो पास कीजिएगा उसमें किसी तरह का प्रिंसिपल अप्लाई नहीं होता है, किसी तरह का भी प्रिंसिपल अप्लाई नहीं होगा। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप जब जनरल एंट्री अभी तक पास किए होंगे तो हमेशा देखिएगा कि आपका जो सेल है हमेशा आपका क्रेडिट होता है, टू सेल करके वो हमेशा क्रेडिट होता है, हमेशा जब भी बेचिएगा वो हमेशा टू सेल करके क्रेडिट हो जाएगा, और जब भी परचेज कीजिएगा तो हमेशा वो आपका परचेज, परचेज अकाउंट आपका हमेशा डेबिट होता है। तो जब रेक्टिफिकेशन एंट्री पास कीजिएगा ना तो आपका सेल जो है आपका डेबिट भी हो सकता है और जो परचेज जो हमेशा डेबिट होता है वो, वो आपका क्रेडिट भी हो सकता है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कि कोई भी प्रिंसिपल यहाँ पर अप्लाई नहीं होता है, जो डेबिट होता है वो क्रेडिट भी हो सकता है और जो क्रेडिट होता है वो डेबिट भी हो सकता है, ठीक। अब हम लोग देखेंगे कि types of error कितना होता है। देखिए स्टूडेंट्स, Rectification of Error में जितना भी क्वेश्चन है वो आपका दो टाइप का होगा, या तो वह तो टू साइड एरर होगा या तो वो वन साइड एरर होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि या तो आपका टू साइड एरर में वो डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड में गलती होगा, और आपका या तो सिर्फ डेबिट या तो सिर्फ क्रेडिट दोनों में एक साइड में होगा। अब इसी दो बात को ध्यान में रखेंगे कि टू साइड एरर यानी कि डेबिट और क्रेडिट, और या तो दोनों में से कोई एक साइड का एरर। अब इन्हीं दो बात को ध्यान में रख करके हम लोग types of error जानेंगे, ठीक है। याद रखिए टू साइड एरर और वन साइड एरर आपका टाइप्स नहीं है, यहाँ से आपका स्टार्ट होता है अलग अलग types of error. तो आपको जो सबसे पहला types of error है वो क्या है, error of omission. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब बस इतना ही हुआ कि आप सीधा सीधा रिकॉर्डिंग करना ही भूल गए। मान के चलिए अगर सेल हुआ आपका राम को बोल करके, तो आप एंट्री क्या पास करते हैं, राम टू सेल। आप जो है सीधा सीधा इस एंट्री को पास करना ही भूल गए। जब इस एंट्री को पास करना भूल गए तो अब देखिए, अब, अब टू साइड एरर और वन साइड एरर समझ लीजिए। अगर आप पूरा भूल गए, पूरा भूल गए तो क्या होगा, आपका डेबिट साइड में भी और आपका क्रेडिट साइड दोनों टाइम में रिकॉर्डिंग करना भूल गए। तो जो ट्रायल बैलेंस है, जो आपका ट्रायल बैलेंस है, जब आप ट्रायल बैलेंस बनाने जाइएगा तो आप अभी जब पढ़े होंगे लेजर में तो देखिए होगा ट्रायल बैलेंस जब पढ़े होंगे तो आपका डेबिट साइड और आपका क्रेडिट साइड ट्रायल बैलेंस का इक्वल होता है, ठीक है। अगर इधर वन थाउजेंड है तो इधर भी वन थाउजेंड होगा, ठीक है, आपका ऐसे वो मैच करता है। अब मान के चलिए error of omission में, error of omission में आप टू साइड एरर गलती कर दी, यानी कि ये जो पूरा एंट्री है, पूरा एंट्री रिकॉर्डिंग करना भूल गए, यानी कि आपका क्रेडिट साइड और आपका डेबिट साइड दोनों साइड आप रिकॉर्डिंग नहीं किए। मान के चलिए ये जो आपका सेल था पचपन सौ का था, ठीक, अब दोनों साइड एरर करना भूल गए, रिकॉर्डिंग करना मतलब भूल गए। और जब दोनों साइड रिकॉर्डिंग करना भूल गए तो एक बात बताए तो ट्रायल बैलेंस आपका अफेक्ट होगा। अफेक्ट होने का यहाँ मतलब होता है कि आपका ट्रायल बैलेंस मैच करेगा कि नहीं करेगा। तो बताइए तो मैच करेगा कि नहीं करेगा? ऑब्वियस करेगा। क्यों? कि आप दोनों साइड में ही गलती कर दिए हैं, तो यानी कि क्या होगा कि यहाँ पर भी आपका पाँच सौ रुपये कम दिखाएगा और यहाँ पर भी आपका पाँच सौ रुपये कम दिखाएगा, और अल्टीमेटली जब उसको मैच कराइएगा तो यहाँ पर पाँच सौ दिखा देगा और यहाँ पर पाँच सौ दिखा देगा। अब देखिए आपका ट्रायल बैलेंस मैच कर ही रहा है, तो ये अफेक्ट हुआ ट्रायल बैलेंस? एकदम नहीं हुआ। अब बात करते हैं वन साइड एरर का, ठीक है। वन साइड एरर में क्या होता है कि आप केवल एक साइड एरर किए हैं। अब आप जब जनरल एंट्री पास किए और जब ये लोग लेजर में पोस्टिंग किए तो भाई आप राम का तो सही जगह पोस्टिंग कर दिए, राम अकाउंट सही जगह पोस्टिंग हो गया, यानी कि पाँच सौ चला गया, यानी कि ये परचेज से परचेज का एंट्री में चला गया, डेबिट साइड में चला जाएगा। और ये सेल वाला पास करना आप भूल गए ये सेल बुक में, और जब भूल जाइएगा तो फिर जब आप ट्रायल बैलेंस बनाइएगा तो कैसे दिखेगा, यही डेबिट क्रेडिट में यहाँ क्या दिखने लगेगा फिर आपका, इधर आपका दिखने लगेगा पंद्रह सौ, पहले से हज़ार हज़ार रुपये का मान के चलिए, इधर से दिखने लगेगा पंद्रह सौ, और आपका जो ये जो क्रेडिट बैलेंस है, जहाँ जो पाँच सौ का रिकॉर्डिंग करना भूल गए, ये आपका केवल हज़ार रुपया ही दिखाएगा। तो क्या ये ट्रायल बैलेंस मैच खाया, तो क्या हो गया, ट्रायल बैलेंस आपका अफेक्टेड हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो बस ये इतना ही है। तो टू साइड एरर में आपका जो है ट्रायल बैलेंस अफेक्ट नहीं करता है और वन साइड एरर में आपका ट्रायल बैलेंस अफेक्ट करता है। अब ये एरर जो ओमिशन है ये आपका दोनों होता है, आपका टू साइड एरर भी हो सकता है, आपका वन साइड एरर भी हो सकता है। जो दोनों साइड एरर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं होली एरर, ठीक है, मतलब कंप्लीट एरर है। और एक जब केवल एक साइड में मिस्टेक हो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पार्शियल एरर, ठीक है। उसको कौन सा एरर बोला जाता है, उसको बोला जाता है पार्शियल एरर। और जब दोनों को रिकॉर्डिंग करना जब आप भूल गए तो क्या होगा आपका होली एरर, और जब एक साइड केवल आप राम का पोस्टिंग सही कर दिए और सेल का एंट्री नहीं कर पाए तो आपका कहलाता है पार्शियल एरर, ठीक है। इसको हम लोग लास्ट में एकदम समराइज में लिख देंगे, अभी आप इतना समझ लीजिए और हम लोग दूसरा एरर की तरफ समझते चलते हैं। तो आपका दूसरा जो एरर है, देखिए जो हम लोग का दूसरा टाइप का एरर है उसका नाम है error of commission. Error of commission को हम लोग क्लैरिकल एरर भी बोलते हैं, ठीक है। इसको अच्छा से ध्यान में रखिएगा, कभी कभी वो एमसीक्यू में पूछ देता है कि error of commission का दूसरा नाम क्या है, क्लैरिकल एरर। क्यों? क्योंकि ये जो एरर है ना, ये जो गलती है हम लोग का क्लर्क का गलती से होता है। अब इसमें होता क्या है, इसमें होगा क्या कि मान के चले जनरल एंट्री था आपका, Ram to sale general entry था, तो इस तरह केस में क्या क्या होगा कि कभी कभी हो सकता है वो आपका रॉन्ग अमाउंट बैठा दे, पाँच सौ बैठाना था पाँच हज़ार बैठा दिया, या ये होगा कि आप वो अमाउंट सही बैठाए पर जनरल एंट्री गलत कर दे, राम राम के जगह श्याम कर दे। हो सकता है जब वो बैलेंस ब्रॉड डाउन करे तो वहाँ पर मिस्टेक कर जाए, कैरी फॉरवर्ड करे तो वहाँ पर मिस्टेक कर जाए। तो इस तरह का जितना भी एरर है जो क्लर्क का गलती के कारण होता है उस, उसको क्या बोलते हैं, error of commission, और इसका दूसरा नाम क्या है, क्लैरिकल एरर, ठीक है।
अब यहाँ पर भी आपको जो ध्यान देना है कि क्या वो कि ये भी आपका दो प्रकार का होता है, एक आपका एक आपका होली एरर होगा जो कम्प्लीटली एरर होगा, यानी कि डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों साइड। अब इस तरह का केस में ये कहाँ चल जाएगा, ये आपका टू साइड एरर वाला में चल जाएगा। और जब ये टू साइड एरर वाला में चल जाएगा तो जो आपका ट्रायल बैलेंस है ये आपका मैच बिल्कुल करेगा, यानी कि ट्रायल बैलेंस आपका अफेक्ट नहीं करेगा। ट्रायल बैलेंस आपका अफेक्ट नहीं करेगा क्योंकि आपका ट्रायल बैलेंस मैच कर जाएगा, क्योंकि होली एरर यानी कि टू साइड एरर में आपका डेबिट और क्रेडिट दोनों जगह मिस्टेक रहता है, जैसा आप पहले देखें। तो ये हो गया आपका पहला होली एरर और दूसरा पार्शियल एरर। अब पार्शियल एरर क्या है कि भाई ये आपका वन साइड एरर में चल जाएगा, और जब ये वन साइड एरर में चल जाएगा तो यानी कि ये आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करेगा, ठीक है। अफेक्ट करेगा मतलब और नहीं करेगा क्या मतलब बोलने का मतलब है, यहाँ बोलने का मतलब ये है जब वो अफेक्ट नहीं करेगा कि कहने का मतलब है गलती हुआ है, गलती ऑब्वियस हुआ है, लेकिन आपका ट्रायल बैलेंस मैच खा रहा है। और अफेक्ट नहीं करने का क्या मतलब है कि गलती हुआ और आपका ट्रायल बैलेंस ही मैच नहीं खा रहा है, ठीक है। तो ये होता है आपका होली एरर और पार्शियल एरर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि error of commission होता क्या है। अब, अब जो हम लोग का तीसरा एरर है वो कौन सा एरर है, error of duplication. डुप्लीकेशन बोलने का मतलब ही आपको समझ में आ जा रहा होगा कि वो दो बार रिकॉर्ड हो गया, ठीक है। कोई भी जो जनरल एंट्री था वो आपका टू टाइम्स रिकॉर्ड हो गया। अब एक बात और जो ध्यान में रखिए, यहाँ से आपको हम जितना एरर बताएंगे वो हमेशा आपका टू साइड एरर होगा, ठीक है। और जब वो टू साइड एरर होगा तो ऑब्वियस है वो आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट नहीं करेगा। भले आप गलती किए हैं लेकिन आपका ट्रायल बैलेंस अफेक्ट नहीं होगा, यानी कि आपका ट्रायल बैलेंस मैच कर जाएगा, ठीक है। तो आपका error of duplication बोलने का मतलब क्या है कि कोई भी जो जनरल एंट्री है वो आपका दो बार रिकॉर्ड हो गया है, तो ये आपका हो गया एरर डुप्लीकेशन भी। अब देखिए कि compensatory error क्या होता है। compensatory error बोलने का मतलब है कि आपका जो एक एरर है ना, आपका दूसरा एरर को न्यूट्रलाइज कर देगा और आपका ट्रायल बैलेंस में गलती दिखेगा ही नहीं। जैसे कैसे, तो मान के चलिए आप कैश में परचेज किए, ठीक है। तो परचेज जो आप एंट्री पास किए, तो क्या एंट्री पास कीजिएगा, कैश में परचेज कीजिएगा तो purchase account debit to cash, ये कीजिएगा ना। और मान लीजिए आप एक हज़ार का एंट्री, एक हज़ार का परचेज किए हैं, तो कैश बुक में तो आप सही रिकॉर्डिंग कर दिए एक हज़ार का, लेकिन परचेज बुक में आप कर दिए मात्र नौ सौ का एंट्री, ठीक है। तो ये आपका हो गया एक एरर। और आप सेल, सेल किए, सेल भी आप जो है कैश में किए एक हज़ार का ही मान के चलिए, तो भाई आपका जनरल एंट्री क्या होगा, कैश टू सेल होगा। अब यहाँ पर आप यहाँ पर क्या एरर कर दिए, यहाँ पर आप इसमें भी सेल का जो था नौ सौ पे पास कर दिए और आप जो कैश है वो आप सही पोस्टिंग कर दिए। तो अब देखिए जब आप ट्रायल बैलेंस बनाइएगा तो मान के चलिए दोनों में एक एक हज़ार दोनों साइड में है, ठीक है, दोनों में एक एक हज़ार है।
अब यहाँ पर एरर क्या हो गया, यहाँ पर यहाँ देखिए सौ रुपया डेबिट में कम चला गया और यहाँ पर आपका सेल में यानी कि क्रेडिट में सौ रुपया कम चला गया। तो जब ट्रायल बैलेंस बनाइएगा तो भाई दोनों में एक एक हज़ार दिखने, इतना एक्चुअल में दिखना चाहिए था, अब वो दिखेगा कितना, भाई यहाँ भी सौ रुपये कम दिख रहा है, यहाँ भी सौ रुपये कम दिख रहा है। अब दोनों में जब सौ सौ रुपये कम दिखेगा तो आपका ट्रायल बैलेंस तो मैच कर ही जाएगा, कर गया ना। तो यह है आपका compensatory error कि एक एरर, एक एरर जो है दूसरा गलती का एरर से न्यूट्रलाइज हो गया। यहाँ भी सौ रुपये का भाई डेबिट में कम हो गया और यहाँ भी क्रेडिट में आपका सौ रुपये कम हो गया, तो ये एरर ही कंपनसेट हो गया, आपस में न्यूट्रलाइज हो गया और आपका गलत ट्रायल बैलेंस में, ट्रायल बैलेंस में आपका एरर दिख ही नहीं रहा है। तो और यही कारण है कि इस कारण से जो आपका ये compensatory error ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट नहीं करेगा। और आपको पहले ही बता दिए कि यहाँ से जितना भी बताएंगे टू साइड एरर होगा और टू साइड एरर आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट नहीं करता है। अफेक्ट नहीं करने का मतलब क्या हुआ कि वो बैलेंस जो है ट्रायल बैलेंस का जो ये बैलेंस है आपस में वो मैच करेगा, ठीक है। तो ये है आपका compensatory error. अब ये वाला एरर देखिए, ये क्या है, ये है आपका error of principle. Error of principle बोलने का क्या मतलब है कि जो आप अकाउंटिंग एंट्री जब पास करते हैं तो अलग अलग प्रिंसिपल को अप्लाई करते हैं ना, historical cost concept, revenue concept, accrual basis concept, तो उन सब का एरर, उन सब का जो गलती कीजिएगा तो उसको बोलते हैं हम लोग error of principle. जैसे कि एक एग्जांपल ले लीजिए, आप एक नया मशीन परचेज किए, ठीक है, आप एक नया मशीन परचेज किए तो आप जनरल एंट्री पास करना था आपको मशीन अकाउंट डेबिट, ठीक है। अब उस मशीन का जो कॉस्ट है वो आप उसको मान के चलिए पूरा का पूरा कैश में परचेज करके लाए, ठीक है, कितना का, दस हज़ार का, मान लीजिए छोटा छोटा फिगर ले रहे हैं। तो मशीन अकाउंट में आप पास क्या कर दिए हैं, यहाँ पर आप पास कर दिए नौ हज़ार और एक और कर दिए क्या, जो इंस्टॉलेशन चार्ज लगा, इंस्टॉलेशन जो चार्ज लगा उसको आप क्या कर दिए, इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन अकाउंट करके दिखा दिए एक हज़ार रुपया। ये एरर क्या है, यहाँ पर गलती क्या है, यहाँ पर आप जो आप हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट पढ़ के आए हैं, हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि मशीन को जब परचेज कीजिएगा तो परचेज करने के बाद मशीन में जितना इंस्टॉलेशन चार्ज, उसका डिलीवरी चार्ज, इरेक्शन चार्ज, जब तक वो मशीन आपका कम पुट टू यूज़ में ना आ जाए उस पर जितना भी कॉस्ट आएगा वो आपका किस में जाएगा, वो आपका मशीन का कॉस्ट में चला जाएगा। पर यहाँ पर जो आप अकाउंटेंट रखें वो क्या गलती कर दिया, वो आपका मशीन अकाउंट अलग और इंस्टॉलेशन अकाउंट, ये दो अलग अलग गलती बना, ये दो अलग अलग अकाउंट खोल दिया, जबकि ये वाला होना ही नहीं चाहिए था, या यहाँ पर ये सीधा दस हज़ार का मशीन में दिखना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर आप हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट का जो वायलेशन कर दिए तो इस तरह का जितना भी गलती है उसको हम लोग बोलते हैं error of principle. तो क्या ये ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करेगा? नहीं करेगा। क्यों? अगर ये ऐसा एंट्री अगर पास भी कर दिया है अकाउंटेंट मान के चलिए, तो भाई ये क्या है, ये आपका डेबिट साइड है, ये अभी आपका डेबिट साइड है और इधर आपका क्या है क्रेडिट साइड में। तो जब मैच करने जाइएगा तो इधर भी आपका दस हज़ार दिखेगा और इधर भी दस हज़ार दिखेगा, तो ऑब्वियस है आपका ट्रायल बैलेंस अफेक्ट होगा, एकदम नहीं होगा, यानी कि वो मैच कर जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के एरर को हम लोग बोलते हैं error of principle. अब चलिए जो भी पढ़े उसको हम एक समराइज कर देते हैं ताकि आपको अच्छा से याद रहे।
चलिए अब सबको रिकॉल करते हैं। Rectification of point of view से क्या है, एक टू साइड एरर है और एक आपका वन साइड एरर है। टू साइड एरर आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट नहीं करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो ट्रायल बैलेंस है, आपका डेबिट साइड और क्रेडिट साइड आपस में वो मैच करेगा, ठीक है। और वन साइड एरर बोलने का मतलब क्या है कि वो आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करेगा, यानी कि आपका जो डेबिट साइड है, आपका जो डेबिट साइड है वो क्रेडिट साइड से मैच ही नहीं करेगा। और आपका यहाँ पर टू साइड एरर में आपका क्या है, ये अफेक्ट नहीं करेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो डेबिट साइड और आपका जो क्रेडिट साइड है वो आपका इक्वल दिखाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा दिक्कत किसमें होता है पता है? ऑब्वियस बात है, ज़्यादा दिक्कत इसमें होगा। इसमें तो साफ पता चल ही जाएगा कि एरर हो गया है कहीं, लेकिन इसमें पता ही नहीं चलेगा जब तक आपका जो ऑडिटर है यानी कि जो सीए होगा, जब तक वो अच्छा से देखेगा नहीं ना, तब तक आप एरर ढूंढ के निकाल ही नहीं पाइएगा, बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका टू साइड एरर और वन साइड एरर। अब, अब देखते हैं कि इसमें कौन-कौन एरर है। आपका टू साइड एरर में जितना भी एरर आपको समझाएं, error of omission, error of commission, duplication, compensatory principle, बस डिफरेंस क्या है कि टू साइड एरर में यानी कि जो ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट नहीं करता है वो आपका ओमिशन और कमीशन आपका होली होना चाहिए, ठीक है। ये पार्शियल रहेगा तो ये टू साइड एरर में नहीं आता है और वो नहीं आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट भी नहीं करता है, ठीक। लेकिन अगर वही वन साइड एरर यानी कि वो प्रिंसिपल, वो सब एरर जो आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करेगा वो कौन कौन है, वो आपका है error of omission, उसमें भी केवल पार्शियल वाला, यानी कि जहां पर आपका या तो डेबिट या तो क्रेडिट एक ही साइड गलती हुआ है, और आपका कमीशन में भी वही, या तो डेबिट या तो क्रेडिट एक ही साइड गलती हुआ है। तो error of omission और error of commission का केवल पार्शियल एरर ही आपका ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करता है, यानी कि डेबिट और क्रेडिट मैच नहीं करता है। तो I hope आपको ये सबका समरी मिल गया। अब हम लोग देखते हैं Suspense Account क्या होता है। देखिए, Suspense Account जानने से पहले आप वन साइड एरर और टू साइड एरर के बारे में ये जान लीजिए कि आप मान के चलिए जनरल एंट्री पास करते गए और अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स बना लिए, ठीक है। अब आप जब ट्रायल बैलेंस बनाने गए और आप अपना गलती में ट्रायल बैलेंस में अगर आप जो गलती किए हैं, जितना भी जो गलती कर किए हैं, ट्रायल बैलेंस बनने से पहले अगर आप ढूंढ के निकाल लिए, तब आपका वन साइड एरर में आपको रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप उस पर्टिकुलर अकाउंट में जाइएगा और उसको ठीक कर दीजिएगा। वन साइड एरर में आपका रेक्टिफिकेशन एंट्री फिर पास करने का जरूरत नहीं है, अगर वो ट्रायल बैलेंस के पहले, अगर ट्रायल बैलेंस बनने के पहले ही अगर आप अपना गलती को ढूंढ के निकाल दिए तो ठीक। अब मान लीजिए कि ट्रायल बैलेंस बन गया, उसके बाद भी पता चला कि अरे यार अभी भी कुछ मिस्टेक बच गया है, तो अगर ट्रायल बैलेंस बन गया ट्रायल बैलेंस बन गया उसके बाद आपको कोई गलती पता चलता है, तब जा करके फिर आपको रेक्टिफिकेशन का एंट्री पास करना पड़ेगा, ठीक है। और उस टाइम जब आप रेक्टिफिकेशन का एंट्री पास कीजिएगा तो यहीं पर आपका क्या बनेगा, Suspense Account, ठीक है। इसी जगह में आपके आकर के आपका Suspense Account बनेगा। और अब बात कीजिए टू साइड एरर का, तो चाहे ट्रायल बैलेंस के बनने के पहले हो चाहे ट्रायल बैलेंस के बनने के बाद हो, आपको रेक्टिफिकेशन एंट्री हर बार पास करना पड़ेगा, ठीक। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। वन साइड एरर में अगर आप, जो अपना एरर है, मिस्टेक है, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले अगर आप उसको ढूंढ के निकाल दिए तो रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। और अगर ट्रायल बैलेंस बनने के बाद भी आपको कोई गलती मिला तब फिर आपको रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करना पड़ेगा और यहीं पर आपका Suspense Account खुलता है, ठीक। चलिए तो देखते हैं आपके Suspense Account हम लोग फिर बोलते किसको हैं कि suspense account, account which is open for temporary और परमानेंटली, कभी कभी परमानेंट भी खुल जाता है, ठीक है, for doubtful entries. In generally जो आपका Suspense Account है हमेशा वो आपका टेम्पररी ही खुलता है, किस लिए, डाउटफुल एंट्रीज के लिए। जब आपको जब समझ में नहीं आता है ना कि क्या मिस्टेक हो गया, कहाँ मिस्टेक हो गया, तो उस जगह के लिए हम लोग Suspense Account खोलते हैं, ठीक है। ये हमेशा टेम्पररी, ऑलमोस्ट टेम्पररी खुलता है, कभी कभार ही परमानेंट खुलता है, ठीक है। तो Suspense Account बोलते कि किसको है, वो अकाउंट जो आपका टेम्पररी पीरियड के लिए खुला रहता है आपका डाउटफुल एंट्रीज के लिए, ठीक। अब Suspense Account जब ओपन हो जाता है तो भाई इसको हम लोग क्लोज कैसे करते हैं, इसको हम लोग डिस्पोज कैसे करते हैं। तो Suspense Account को देखिए डिस्पोज कैसे किया था सो समझ लीजिए, यानी उसको क्लोज हम लोग करते कैसे हैं। अगर सारा एरर अगर हम लोग डिटेक्ट कर लिए, ठीक है, सारा एरर जो है अगर उसमें हम लोग ढूंढ के निकाल लिए, तब तो आपका भाई Suspense Account में जीरो बैलेंस हो जाएगा, हो जाएगा ना। और मान लीजिए आप जो है सारा एरर ढूंढ के नहीं निकाल पाए और ट्रायल बैलेंस मैच नहीं खा रहा है, तब उस तरह हम क्या करते हैं, फिर हम लोग जब आपका सारा ये जब मैच नहीं किया तब हम लोग final books of accounts prepare करते हैं। Final books of accounts prepare करने का मतलब क्या हुआ, जो आपका बैलेंस शीट है और आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है सो हम लोग बना देते हैं, ठीक है। और इसका जो बैलेंस होता है आपका, ये जो डेबिट बैलेंस होगा Suspense Account का, जो डेबिट बैलेंस होगा Suspense Account का, वो आपका बैलेंस शीट का एसेट साइड दिखेगा, और आपका सस्पेंस, Suspense Account का जो क्रेडिट बैलेंस होगा वो आपका लायबिलिटी साइड दिखेगा। और साथ ही साथ जो गलती इस साल जो हो गया है, इस साल जो आप गलती कर लिए मान के चलिए 2020 में, हम लोग 2021 में उस गलती को ढूंढ के निकालेंगे और जो मेहनत है नेक्स्ट ईयर पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो ये होता है आपका Suspense Account. I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
मोटिवेट करने और हौसला बढ़ाने के लिए कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को इस तरह सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल भी इस तरह से आप लोग दबा दें ताकि आपको आने वाला अपडेट्स मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।